Export analysis and export vision Punjab की इस बुक के बारे में आज टेक्सटाइल इंडस्ट्री के बारे में जानेंगे। टेक्सटाइल इंडस्ट्री के सारे एच एस कोड, उसमें खास करके इंपोर्ट एक्सपोर्ट कैसे होता है, manufacturing कैसे होता है, उसके बारे में आने वाले वीडियो में हम जानेंगे। सबसे पहले चालू करें हम एक्सपोर्ट सेक्टर के एच एस कोड के बारे में। अ, पहले के वीडियो में मैं समझा चुका हूँ एच एस कोड क्या होता है। Textile Sector का एच एस कोड 52 से चालू होता है। आपके स्क्रीन में आपके सामने शायद दिख ही गया होगा। 52 नंबर का चैप्टर है, Cotton के लिए डेडिकेटेड है। Cotton के डिफरेंट हम इस पर क्लिक करेंगे, हमको पता Cotton के डिफरेंट वेरिएंट्स वगैरह पता चल जाएगा। ये डी जी एफ टी की वेबसाइट है। डी जी एफ टी की वेबसाइट में आपको I T C H S code के बारे में पूरी जानकारी मिल जाएगी। ये डिफरेंट टाइप के कॉटन्स हैं। Cotton को अगर हम गूगल सर्च करें तो गूगल सर्च में Cotton की सारी इमेजेस आ जाएगी। और Cotton इंडिया में one of the largest producer agro commodity है। एग्रो कमोडिटी का जो इंडस्ट्रियल वर्जन है, खास करके जो रॉ मटेरियल यूज़ होता है, Cotton उसमें मेन है। वो Cotton रिलेटेड सारी इंडस्ट्री को रॉ मटेरियल प्रोवाइड करता है। वर्ल्ड के बेस्ट Cotton ग्रोइंग जो रीजन है उसमें अपना साउथ एशिया, खास करके इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश है, इजिप्ट है, वियतनाम है, सारे अच्छे Cotton प्रोड्यूसिंग कंट्री में आते हैं। अगर हम साउथ हेमिस्फीयर की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया भी अच्छा है, Cotton प्रोड्यूसर है। खास करके 2005 के बाद इंडिया में बीटी Cotton का प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा हो गया है। गुजरात है, महाराष्ट्र है, पार्ट्स ऑफ मध्य प्रदेश है, और जहाँ से हम आज बात कर रहे हैं वो पंजाब में भी बीटी Cotton का बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन हुआ है। तो जो पूरी टेक्सटाइल की Cotton बेस्ड चैन है, हाँ, टेक्सटाइल की डिफरेंट चेन्स होती है, एक Cotton बेस होती है, एक पॉलिस्टर बेस मैनमेड बोल सकते हैं उसको, एक Wool बेस्ड चेन होती है। तो Cotton बेस्ड चेन का ये मेन है। Cotton की बेल वगैरह और Cotton जीनिंग का प्रोडक्ट देखें, हम Cotton जीनिंग का एक मार्केट देखे, सर्वे करें तो Cotton जीनिंग के डिफरेंट मशीन्स हैं। Cotton जीनिंग की जो ये सारी machineries हैं और ज़्यादा प्रोडक्शन यूनिट्स हैं, एक Cotton प्रोड्यूसिंग एरिया में पाए जाते हैं। फॉर एग्जांपल पंजाब में बठिंडा के एरिया में ज़्यादा पाए जाते हैं, गुजरात में सौराष्ट्र में ज़्यादा पाए जाते हैं, डिफरेंट जगह पाए जाते हैं जहाँ से Cotton किसान के खेत से Cotton आता है, उसको साफ़ किया जाता है। साफ़ किया जाने के बाद Cotton जीनिंग की सारी साफ़ किया जाता है, साफ़ किया जाता है, उसके बाद प्रेसिंग किया जाता है Cotton का, जो ऐसे साफ़ किया जाता है, उसके बाद Cotton का प्रेस करके उसको बेल बनाया जाता है। आराम से आप ये जानेंगे अगर वीडियोस प्रॉपर देखेंगे। ये Cotton की बेल्स हैं, उसको प्रेस करके Cotton की बेल्स में उसको प्लास्टिक के पूरे करके बांधा जाता है। ये Cotton की बेल्स हैं। अगर ये Cotton जीनिंग मशीन में से एक बाजू Cotton जो प्योर फॉर्म में Cotton निकलता है, दूसरे में Cotton वेस्ट निकलता है, वो वेस्ट में से भी ऑयल बन सकता है और डिफरेंट उसकी उसमें से केक वगैरह काफ़ी चीज़ बनती है। तो ये प्रोडक्शन का ये है। आगे बढ़ेंगे तो फिफ्टी चैप्टर वाइज चैप्टर हम देखे जाएंगे, सारे चैप्टर आज मैं दिखाऊंगा। 53 नंबर का other vegetable textile fibre and paper yarn and woven fibre paper yarn वगैरह के लिए जाना जाता है, उसके सारे एच एस कोड जानेंगे हम। तो उसके एच एस कोड में जानेंगे तो आप जाएंगे, एच एस कोड की पूरी लिस्ट आपके सामने है। तो उसमें Jute सबसे बड़ा एक एच एस कोड रखता हुआ एक प्रोडक्ट है। अगर Jute के हम गूगल सर्च में जाएंगे तो Jute की इमेजेस सारा देख लीजिए कि Jute की सारी वैरायटीज़ है। टेक्सटाइल का बहुत बड़ा मटेरियल है। कलकत्ता रीजन अपना बंगाल और जो अपना ईस्ट रीजन है वो Jute के प्रोडक्शन के लिए बहुत ही मशहूर है। Jute का प्रोडक्शन वहाँ बहुत ही अच्छा होता है, ठीक है। और उसका कंपटीशन बांग्लादेश, इंडोनेशिया, मलेशिया जैसा कंट्रीज पे ही है। पहले Jute का जो ये जो इनपुट्स हैं ये खाली अनाज भरने के जो बारदान वगैरह होते हैं उसमें यूज़ होता था। आजकल उसकी वैरायटी ऑफ Jute का यूज़ होने लगे गए। आप देखिए डिज़ाइनर बैग्स वगैरह हैं, हाँ, फैशन इंडस्ट्री में भी Jute का काफ़ी उपयोग होने लगता है। भारत सरकार और डिफरेंट जो वेस्ट बंगाल सरकार वगैरह काफ़ी सरकार पूरी मेहनत करती है कि Jute बेस्ड इंडस्ट्री को कैसे बढ़ाया जाए। इंडिया में कंपलसरी है कि जो M S P P, M S P पे जो धान खरीदा जाता है, गेहूं खरीदा जाता है, उसको Jute बैग में पैक करना कंपलसरी है। तो एक सप्लाई डिमांड चेंज बनाए रखा है, उसमें काफ़ी उसमें हाँ, सरकार का इंटरवेंशन प्लस प्रोत्साहन दोनों इंसेंटिव दोनों रहता है। तो एक Jute के बारे में से जान के आगे हम टेक्सटाइल में जानेंगे। 53 नंबर 4 नंबर के चैप्टर में सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है 54 नंबर चैप्टर। इसमें मैन मेड फिलामेंट यार्न वगैरह होता है, ठीक है। 54 नंबर के चैप्टर में आप ध्यान से देखेंगे तो उसके सारे एच एस कोड देखेंगे, तो उसमें ध्यान से देखेंगे तो 54 1 सिंथेटिक फिलामेंट, आर्टिफिशियल फिलामेंट वगैरह होता है। अगर उसको मैं गूगल सर्च करूँ, गूगल में डालूँ, तो उसमें सिंपल एक मैन Man Made Fibre आपके सामने फिर से आ गए। उसकी इमेजेस में अगर वो डालूँ तो उसका बेस होता है पॉलिस्टर, पॉलिस्टर का बेस होता है पेट्रोलियम। जो पेट्रोलियम आता है, क्रूड ऑयल आता है, क्रूड ऑयल में से काफ़ी वैरायटी निकलती है, उसमें से एक पेट्रोलियम जो पॉलिस्टर होता है उसका भी एक बेस निकलता है, उसके केमिकल्स निकलते हैं, उसके ऊपर ये यार्न बनता है, उसके ऊपर यार्न बनता है और उसका वैरायटी ऑफ उपयोग होता है। वर्ल्ड में पूरा जो एक नेचुरल फाइबर्स का जो रेंज है उसमें Cotton आता है, वूल आता है, उसमें Jute आता है, ये सारे डिफरेंट एक नेचुरल यार्न का कैटेगरी होता है। दूसरा होता है मैनमेड, जिसका बेस कोई केमिकल वगैरह है, पेट्रोकेमिकल्स है, क्रूड वगैरह है, उस पर आता है। तो इसमें नायलॉन है, पॉलिएस्टर है, आप ध्यान से देखेंगे आर्टिफिशियल स्किल रेयोन है, नायलॉन, एक्रेलिक, पॉलिएस्टर, ये सारे मैनमेड फाइबर्स में आते हैं। पहले के ज़माने में तो ज़्यादातर इंडस्ट्री Cotton बेस्ड थी। आज के ज़माने में जो एक स्टडी पाया गया है और डिफरेंट डेटा के हिसाब से देखा जाए तो 60% ऊपर Man Made Fibres से है रिलेटेड है, 40% नेचुरल फाइबर्स से रिलेटेड है। प्लस नेचुरल और Man Made Fibre को मिक्सिंग करके भी काम होता है। जैसे मैंने कोई सूट पहना है कि आप दूसरे चीज़ें देखते हैं, सारा Man Made Fibre से होता है। उसकी बहुत बड़ी डेवलप्ड इंडस्ट्री इंडिया में कहीं डेवलप हुई तो वो सूरत में हुई है। Man Made Fibre का पूरा इंडस्ट्री वहाँ पे डेवलप है, पूरा वैल्यू चेन वहाँ पे डेवलप है। एक बाजू रिफाइनरी से जो Man Made Fibre का केमिकल आता है, केमिकल के बाद उसमें से यार्न बनता है, यार्न के बाद उसमें विविंग होता है, विविंग के बाद उसका colouring in the sense dyeing वगैरह होता है, उसमें एम्ब्रॉयडरी वगैरह होता है, कटिंग पीसिंग वगैरह होता है। ये सारी चीज़ का एक अच्छा सा नेटवर्क सूरत में बना पड़ा है। और इंडिया में जो अभी पीएलआई स्कीम भारत सरकार ने जो घोषित की है वो Man Made Fibre को रिलेशन में की है। आप देखेंगे काफ़ी कपड़े भी आजकल Man Made Fibre में बहुत ज़्यादा उपयोग होने लगे हैं। वर्ल्ड में Man Made Fibre का बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, जबकि इंडिया में Cotton बेस्ड फैब्रिक्स का ज़्यादा होता है। आप देख लेते हैं स्पोर्ट्स वेयर हैं, डिफरेंट ये कपड़े हैं, Man Made Fibre का बहुत ज़्यादा उपयोग होता है। स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स शूज़ में यूज़ होता है, पर्दे में होता है, सोफे में होता है, डिफरेंट टाइप ऑफ टेक्सटाइल्स जिसमें खास करके आप जो कार वगैरह में फैब्रिक्स वगैरह लेते हैं उसमें होता है। Technical Textile का बेस Man Made Fibre होता है। अगर मैं Technical Textile गूगल में फिर से डालूँ तो आपको देखना ज़्यादा आसान हो जाएगा। ये Technical Textile के डिफरेंट रूप्स हैं, मैंने आगे वाले वीडियो में भी समझा दिया है कि Technical Textile किसको बोलते हैं। जहाँ फैब्रिक, जो फैब्रिक और जो चीज़ें खास करके पहनने के कपड़े वो उसमें नहीं आता है, पहनने के लिए और कोई दूसरे सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए आते हैं, उसको Technical Textile बोलता है। जैसे सिक्योरिटी लेदर्स हैं, बुलेट प्रूफ जैकेट्स हैं, ठीक है, ये डिफरेंट टाइप ऑफ थिंग्स हैं, वो Technical Textile में आता हुआ है। अब हम नेक्स्ट बारे में जाएंगे। Filament yarn 55 number man made fibre staple के लिए जाना जाता है, उसका भी मैं एच एस कोड खोल लेता हूँ। इसमें कौन-कौन से आते हैं आप थोड़ा synthetic filament to nylon, acrylic, non acrylic, polypropylene, ये जितने मटेरियल है उसमें यूज़ होता है। एक्रेलिक है आजकल उसका भी उपयोग ज़्यादा है, जो लेडीज़ के लेगिंग्स वगैरह होते हैं उसमें एक्रेलिक का यूज़ होता है। जो वुलन गारमेंट्स है उसमें मिक्सर होता है, वूल भी होता है, एक्रेलिक भी होता है। तो आप जो हाथ ज़्यादातर स्वेटर्स वगैरह देखते हैं, वुलन गारमेंट्स वगैरह देखते हैं, वो मिक्सचर से बनते हैं। और एक्रेलिक का बेस भी सिंथेटिक होता है, Man Made Fibre होता है। नेक्स्ट में हम जाएंगे 56 chapter non woven special yarn, swing, cotton, ropes वगैरह, उसके अंदर जाएंगे, उसका भी मैं थोड़ा आपको ब्रीफ दे दूं।
इसमें डिफरेंट टाइप के फिलामेंट्स या यान का लिखा हुआ है, उसमें खास करके उसके वेट और लेंथ के हिसाब से उसका डिफरेंट पोर्शंस पड़ता है, उसमें भी आप देख सकते हैं। उसका डेटे के डेटा कैसा है चेक किया जाता है वो भी आपको पता है। अगर Man Made Fibre और Cotton की दोनों की वैल्यू चेन की बात करूँ तो फिर से आपको मैं गूगल पे ले जाता हूँ, उसमें बोलेंगे Cotton yarn machines. Cotton yarn machines के डिफरेंट मशीन्स हैं, उसको स्पिनिंग मशीन्स बोलते हैं। पहले जो मैंने बताया Cotton यूज़ होता है, Cotton के बाद उसके बेल्स बनते हैं, बेल्स के अंदर स्पिनिंग में जाता है। स्पिनिंग जो डिफरेंट मशीनरी है जो मैंने ये पर बताया, लगभग जो आपको जिनिंग की मशीनरी है तीस लाख के आसपास की आती है। अगर आपको इसका यूनिट लगाना है तो आपको गांव में और गांव के बीच में लगाना होगा, जहां से Cotton का प्रोडक्शन आपको आसानी से मिल सके, वहां पे लगा दिया तो आपके पास लगभग पाँच से पंद्रह बीघा इतना ज़मीन होना चाहिए, वहाँ पे आप यूनिट लगा सकते हैं। उसको बाद ये जो बेल बनने के बाद स्पिनिंग यूनिट में जाती है, स्पिनिंग यूनिट काफ़ी कॉस्टली रहते हैं, उसमें अच्छी खासी ज़मीन की ज़रूरत पड़ती है। एवरेज इन्वेस्टमेंट दस करोड़ से चालू होता है, जितना आप हाई इन्वेस्टमेंट लाएंगे आपकी कॉस्टिंग कम होती है। Exactly similar machine polyester yarn में भी लगता है, पॉलिस्टर यार्न में भी सिमिलर मशीन लगता है, उसमें थोड़ा चीज़ें चेंज होती हैं। ये जो मशीनरी है जिनिंग की और स्पिनिंग की, सारी मशीन इंडिया में अवेलेबल है। चाइना से कम इंपोर्ट होता है, चाइना से इंपोर्ट तो होता ही है, कम होता है। ज़्यादातर कंपनी राइटर्स हैं, लक्ष्मी है, बजाज है, ट्रूजरर हैं, ये सारी कंपनी आप गूगल में आप आराम से देख ही सकते हो। एक आध दो कंपनी का नाम बोलने मुझे अच्छा नहीं लगता है, ठीक है, तो आप सारी कंपनी आकर देख सकते हैं। डिफरेंट टाइप के स्पिनिंग आज इंडिया में बहुत ही ज़्यादा डेवलप्ड ये यार्न इंडस्ट्री है। एक बाजू एक बाजू लुधियाना, अगर नॉर्थ से चालू करें तो लुधियाना में बहुत ज़्यादा यार्न कंपनीज है, पंजाब में है, एग्जैक्टली हरियाणा में पानीपत रीजन में भी काफ़ी यार्न कंपनीज वगैरह है। अगर नीचे जाओ तो जैसे साउथ की तरफ जाओ तो राजस्थान में भीलवाड़ा एक बहुत बड़ा एरिया है कि जहाँ पे काफ़ी सारी यार्न कंपनीज है। गुड़गांव में रेडीमेड गारमेंट्स का काफ़ी अच्छा बिजनेस है। नीचे जाओ तो गुजरात में तो मेरे ख्याल से मैं ही नौकरी करके आया हूँ तो अराउंड पचास प्लस बड़ी बड़ी यार्न कंपनीज हैं। और सूरत में जो Man Made Fibre की हैं, सौराष्ट्र में Cotton के रिलेटेड हैं। भिवंडी जो अगर मैं जाऊँ महाराष्ट्र की साइड तो भिवंडी में भी Man Made Fibre की बहुत ज़्यादा यार्न कंपनीज़ हैं। दो चार बड़ी बड़ी कंपनियों ने मध्य प्रदेश में प्लांट लगाया है। अगर साउथ की तरफ जाओ तो तिरुपुर में बहुत ही बड़ा टेक्सटाइल डोमिनेंट मार्केट है, बहुत ज़्यादा यार्न कंपनीज है, एम्ब्रॉयडरी के, वीविंग, स्विंग के मशीन्स वगैरह लगे हुए हैं। तो सेकंड वैल्यू चेन में जाओ तो ये दोरा धागा बनता है यार्न कंपनी। उसके बाद अगर जाओ तो दो टाइप का डिफरेंस आता है। ये वीविंग मशीन आता है जिसमें वीव्ड होता है जिसमें ऐसे ऐसे बोया जाता है और कपड़ा बनता है, वीविंग मशीन का है। ये भी बहुत ज़्यादा चाइना से इंपोर्ट ऐसी मशीन्स होती है, अब आजकल इंडिया में भी बनना चालू हुई है। तो वीविंग मशीन का एक अगर ध्यान से आप देखें मैप तो उसके हिसाब से आपको ये वीविंग का है, अलग-अलग धागा होता है, उसको डाइंग करने के बाद वीव किया जाता था, ऐसा वाला बताए। ग्रे वाला हो जाता है जो वाइट टाइप का होता है, फिर उसके ऊपर कोई प्रिंटिंग वगैरह होता है। तो एक वीविंग मशीन है, सेम पोजीशन यूज़ होता है कि जिसमें Man Made Fibre यानी पॉलिस्टर, रेयोन, नायलॉन वगैरह होगा, उसमें भी ये वीविंग चलेगा, और जो Cotton बेस होगा उसमें भी, और मिक्सिंग भी होता है, पॉलिस्टर 40%, 60% Cotton, अलग-अलग वैरायटी है। टेक्सटाइल एक अपने आप में बहुत बड़ा एनालिसिस वाला मार्केट है। वीविंग के बाद उसमें एम्ब्रॉयडरी भी हो सकता है, उसमें डाइंग भी हो सकता है। डाइंग मशीन अगर मैं डालूँ तो दो टाइप की डाइंग होती है, एक धागा की डाइंग होती है, एक कपड़ों की डाइंग होती है। तो डिफरेंट टाइप के डाइंग मशीन है, बॉयलर होते हैं, गर्म करके अंदर उसमें डाला जाता है। अगर कपड़ा सिंथेटिक होगा, मान लो कि पॉलिस्टर होगा, तो डाइंग भी पॉलिस्टर टाइप की मानी सिंथेटिक वगैरह होती है। Cotton के लिए डिफरेंट अलग केमिकल्स यूज़ होते हैं। डाइंग मशीन का डिफरेंट डायग्राम्स है, ये डाइंग मशीन में होता है। कपड़े का भी डाइंग हो सकता है, यान का भी डाइंग हो सकता है। यान का डाइंग होता है तो फिर वीव करके अलग-अलग उसमें वैरायटी बनती है। तीसरे टाइप का मशीन अगर मैं बनाऊँ तो नीटिंग मशीन है। नीटिंग मशीन यानी जो स्वेटर हम बुनते हैं घर में, एक सोया से जो स्वेटर बुनते हैं वही उसकी फार्मूला है। ये नीटिंग मशीन है, एक सोया से ऐसे ऐसा करके बुना जाता है। जो घर में अपने पहले के ज़माने में दादी वगैरह बुनते थे, वही सिस्टम से ये मशीन बना हुआ है। जो टी शर्ट पहनते हैं, थोड़ा स्ट्रेचेबल मटेरियल होता है, वो नीटिंग का होता है नॉर्मली, खास करके वो वुलन गारमेंट्स में नीटिंग मशीन्स वगैरह से बनते हैं। एम्ब्रॉयडरी मशीन का भी मैं अगर टेक्सटाइल है तो उसमें ये एम्ब्रॉयडरी मशीन है, ये वाला है, ये तो घर वाली एम्ब्रॉयडरी मशीन है। ये अगर आप देखना चाहेंगे तो ये वाली जो मल्टी हेड वाली है, ये एम्ब्रॉयडरी मशीन है। गूगल आपके पास है ही है, तो उसमें एक बार इमेजेस वगैरह चेक करके देख लीजिए। अब मैंने छोटा-छोटा एक तो स्पिनिंग वाला बता दिया, उसमें बड़ी कंपनियां, उसमें इन्वेस्टमेंट बता दिया। जो एम्ब्रॉयडरी होता है, वीविंग होता है और जो ये आपका नीटिंग मशीन होता है, उसकी कॉस्ट काफ़ी कम होती है, 30 लाख से चालू होती है और डिफरेंट है, जिसमें आप चालीस पचास लाख का भी प्लांट डाल सकते हैं, आप करोड़ दो करोड़ का भी डाल सकते हैं, 5 करोड़ का, जैसे आपको मर्जी। जितना बड़ा आपका इन्वेस्टमेंट होगा और जितना बड़ा आउटपुट होगा, इकोनॉमी स्केल करके कंसेप्ट है, उसका आप फ़ायदा उठा सकते हैं। इंडिया में मैंने सारा मार्केट भी बता दी है कहाँ सबसे ज़्यादा ये सारी मशीन्स मौजूद है और थाउजेंड की संख्या में मौजूद है। जो एक आंकड़ा जो मेरे सामने था, सूरत में लगभग 1 लाख एम्ब्रॉयडरी मशीन और 7 लाख वीविंग मशीन मौजूद है। वो आंकड़ा वेरी हो सकता है, मगर मैं बता रहा हूँ स्केल, इकोनॉमिक स्केल कितना बड़ा है कि हम सबसे सस्ता और अच्छा टेक्सटाइल का प्रोडक्शन कर पाते हैं। नेक्स्ट में जाएं हम, फिर से मैं चला जाऊंगा।
Fifty seven carpet and other flooring coverings. Carpet दो टाइप की होती हैं, एक तो नेचुरल और बहुत ही सुंदर सी कारपेट होती है जहाँ पे बहुत ज़्यादा मेहनत वगैरह लगती है। अपने अगर नॉर्थ से चालू करो तो श्रीनगर कश्मीरी कारपेट जो है वर्ल्ड फेमस है, जीआई टैग है और लाखों रुपये की बनती है, क्योंकि उसमें मेहनत ज़्यादा लगती है, दोरा धागा बुना जाता है, उसके लिए उसकी प्राइस भी ज़्यादा होती है, उसमें प्रॉफिट भी ज़्यादा होती है, मेहनत भी ज़्यादा लगती है। धीरे धीरे man made fibres means machine made carpets बनना चालू होगी। उसका एक ज़माने में बेस अमृतसर था, अमृतसर भी काफ़ी अभी कारपेट्स बनाता है। उसके बाद अभी पूरे इंडिया में का बेस हो गया है पानीपत। पानीपत में बहुत ज़्यादा कारपेट्स बनती है। कारपेट में ढेर सारी वैरायटी है, क्वाइड से बनती है, Silk से बनती है, Cotton से बनती है, different type of wool material से बनती है, काफ़ी टाइप की कारपेट्स बनती हैं। वर्ल्ड में कारपेट में चाइना लीडर है, चाइना दुनिया की सबसे अच्छी और बड़ी कारपेट्स बनाता है, क्योंकि इकोनॉमी स्केल पकड़ लिया मशीन से, काफ़ी अच्छी कारपेट्स बनाता है। नेक्स्ट में हम जाएंगे, next special women fabrics 58 number, laces transparent trimming and embroidery, 58 number के चैप्टर में जाएंगे। अगर उसमें हम सीधा चले जाएं तो अगर उसका हेडिंग ही पढ़ ले तो आपको पता चल जाएगा इसमें कौन-कौन सी चीज़ आती है। Woven pile fabrics of wool, animal cotton, cut cotton, solid cotton, ये आप देख ही सकते हैं। डिफरेंट टाइप के फैब्रिक्स मटेरियल्स अवेलेबल हैं। नेक्स्ट हम चैप्टर में जाएंगे 59 नंबर के चैप्टर में, इंडस्ट्रियल यूज़ वाले जो टेक्सटाइल वगैरह है उसका एक चैप्टर डेडिकेटेड है। Textile fabric coated with gum alcoholic substance, जैसे रेक्सिन वगैरह देखते हैं गम से होता है, ये सारे जो इंडस्ट्रियल टाइप के जहाँ पे फैब्रिक यूज़ होते हैं उसको इस चैप्टर में अंदर डाला गया है। ठीक है, इसका मार्केट बहुत ही ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है। फ्लोर कवरिंग्स होता है, रेगजीन्स होता है, सोफ़ा कवरिंग्स होता है, ये सारे होता है, बहुत ज़्यादा उसका बड़ा मार्केट है। इंडिया ने अभी ये चैप्टर को एक्सप्लोर नहीं किया है, उसमें अंदर कोई प्रोडक्ट अच्छी नहीं बनानी, ये सारी प्रोडक्ट्स में अभी नंबर वन चल रहा है चाइना, और चाइना ही वर्ल्ड मार्केट को डोमिनेट करता है और हम इसमें कुछ अच्छा कर नहीं पाए। अगर कोई नया एक्सपोर्टर बनना चाहता है, नया इंडस्ट्री डालना चाहता है, तो 59 चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसमें आगे बढ़ने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा है। 60 नंबर का नीटेड, नीटेड के बारे में मैं समझाई, जिसका जैसे स्वेटर से बुना जाता है उसका नीटेड का मार्केट है। ठीक है, pile fabrics, long pile, long pile fabrics ये वगैरह नीटेड के डिफरेंट एच एस कोड हैं। एच एस कोड के हिसाब से आपको नीटेड की चीज़ें जाननी ज़रूरी है। नीटेड का सबसे बड़ा हब है लुधियाना। ठीक है, लुधियाना सबसे बड़ा हब है, वहाँ से नीटेड के अच्छे खासे मटेरियल्स वगैरह जाते हैं। नेक्स्ट चैप्टर वगैरह में जाएंगे 61, उसके सारे हम एच एस कोड देखेंगे। मैन एंड बॉयज़ ओवरकोट, अभी यहाँ से गारमेंट आना चालू हो गए जो हम कपड़े पहनते हैं, तो six, six one zero one जो चैप्टर है, एच एस कोड है, उसका अगर हम एनालिसिस करेंगे सिक्स वन ज़ीरो टू, चलो वुमन और girls overcoat, car coats, caps, cloaks, N R coats including sky jacket, wind cheater, wind sheeters वगैरह, विंड जैकेट्स वगैरह हैं। जो गारमेंट्स जो हम पहनते हैं सिक्सटी वन चैप्टर से चालू हो गए। अगर हम वूलन गारमेंट्स की बात करें तो लुधियाना इंडिया में, अ, इंडिया में हब है। और वर्ल्ड की बात करें तो सारे टेक्सटाइल मार्केट में सबसे अच्छा प्रोडक्शन चाइना का होता है। सेकंड नंबर आजकल वियतनाम और बांग्लादेश आए हैं। वियतनाम बांग्लादेश में Cotton बेस, अ, ज़्यादा है, मगर जो मैनमेड वाला चीज़, चीज़ें हैं रेडीमेड गारमेंट्स में भी श्रीलंका बांग्लादेश आ गए। यूरोपियन कंपनी, अ, कंट्रीज़ की बात करें तो टर्की काफ़ी उसमें एडवांस पोजीशन रखता है। वर्ल्ड की बात करें, वर्ल्ड में इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश जो ट्रेडिशनल कंट्री है वो वाले, plus China, Vietnam, plus Turkey, plus थोड़े बाकी कंट्री काफ़ी अंदर उसमें काफ़ी अपना शेयर रखते हैं। सिक्सटी टू नंबर वो भी आर्टिकल्स जो हैं अप्रैल्स वगैरह में आगे, रेडीमेड गारमेंट्स वगैरह के आर्टिकल्स हैं उसमें आगे। Man and boys overcoat, car coats वगैरह सिक्सटी टू नंबर के चैप्टर में है। सिक्सटी थ्री नंबर के चैप्टर में जाऊंगा, लास्ट चैप्टर है मेरे ख्याल से टेक्सटाइल का। Yes, this is the last chapter. Blankets, rugs, electronic blankets. अगर ब्लैंकेट्स वगैरह की बात करा जाए तो इंडिया में ट्रेडिशनली गर्म कंट्री है, यहाँ पे ठंड कम रहती है, मगर प्रोडक्शन के हिसाब से हम काफ़ी अच्छे प्रोडक्शन वाले मान गए। विंटर और जो ब्लैंकेट्स वगैरह का फिर से बड़ा मार्केट है, लुधियाना, अमृतसर है, पानीपत है, वहाँ पे इसकी बड़ी अच्छी इंडस्ट्री डेवलप हुई है, मगर उसमें आगे काफ़ी कुछ करना बाकी है क्योंकि इसका डेवलप मार्केट, अ, वेस्ट में पड़ा हुआ है, बहुत अच्छा मार्केट है। अभी टेक्सटाइल की मैंने पूरी बात की, फिर से मैं रिपीट करूंगा। टेक्सटाइल में एक हम लेंगे नेचुरल, नेचुरल टेक्सटाइल किससे आता है। नेचुरल टेक्सटाइल में सबसे बड़ा भाग रखता है Cotton. Cotton सबसे बड़ा भाग लगता है। Cotton से जिनिंग होता है, जिनिंग से धागा बनता है, धागा के बाद आगे एक बहुत बड़ी डेवलप इंडस्ट्री है। दूसरा अगर Cotton नेचुरल, अ, अगर, अ, टेक्सटाइल की बात करो तो दूसरा होता है Wool, जो एनिमल से आता है, आपको पता ही है। अगर एनिमल से ये जो Wool आया उसके बाद उसमें से, उसमें से उसको साफ़ सफाई करके उसमें से धागा यान बना दिया जाता है, फिर यान के हज़ार उपयोग होते हैं, वो साइड में अभी बात करते हैं। नेक्स्ट Silk की बात करो, वो कीड़ों से मिलता है। Silk में भी Silk निकाला जाता है। Silk की बात करो, Silk की बात ये सब मैं कहना मेरी रह गई। उसको शेरी कल्चर बोलते हैं, जो Silk उगाने वाले लोग हैं उसको ये Silk डिफरेंट हैं, तो उसको मैं Silk sericulture अगर इमेजेस वगैरह डालो, रेशम के कीड़े होते हैं, रेशम के कीड़े ये उसको यान उसको बुना जाता है, उसको एक प्रोसेस होती है। प्रोसेस के बाद ये देखो एक कहीं दिखाई दिया है, ऐसे टाइप के Silk मिलता है। इंडिया में Silk एक बहुत बड़ी और दर हर एक सेक्टर की अलग अलग Silk है। बनारसी Silk है, कांचीवरम Silk है, मैसूरी Silk है, आसाम के दो तीन टाइप के Silk बड़े मशहूर है, कलकत्ता ढक्का का Silk, ये सारे Silk मौजूद है। हर क्षेत्र के अपने अपने Silk उसके टाइप के कीड़े वगैरह मौजूद है। ये कीड़ों में से एक एक रेसे निकलते हैं Silk के, उसको बुना जाता है और उसके बाद उसमें से धागा बनाया जाता है और धागा में से अनेक उपयोग है। तीसरा सबसे बड़ा जो आया है, जो ये मेरे Wool बताया आपको, Cotton बताया, Silk बताया, और चौथा सबसे बड़ा है Jute. आपने Jute में बता ही चुका हूँ, वो भी नेचुरल एक एग्रीकल्चर प्रोडक्ट है जिससे आता है। हाल उपयोग उसका कम हो गया है, फिर धीरे धीरे से फैशन इंडस्ट्री में उसका उपयोग ज़्यादा है। Jute के एग्रीकल्चर पाया जाता है, उससे Jute से ये सारी चीज़ें बनती हैं। तो Silk है, Cotton है, Jute है, Wool है, ये सारे आपके नेचुरल टेक्सटाइल, उसका जो बेस है वो नेचुरल है, उससे आता है। तीसरा जो, जो सेकंड नंबर का जो सबसे बड़ा पैरेलल पार्ट है Man Made Fibre, जिसका बेस है पॉलिस्टर, क्रूड से है, पॉलिस्टर है, नाइलॉन है, रियोन है, एक्रेलिक फाइबर है, ये सारे मैन मेड में आते हैं। उससे भी यान बनता है। यान बनने के बाद सारी प्रोसेस एक है, उसको वीव करके कपड़ा बनाओ, यान को ही आप कलर करके डाइंग कर लो, वो वाला कर लो। चौथा प्रोसेस उसमें ये होता है, उसमें नीटिंग करो। पांचवा है प्रिंटिंग करो। प्रिंटिंग टेक्सटाइल की मशीनरी भी मैं आपको बता दूं, ये प्रिंटिंग टेक्सटाइल की मशीनरी है। मगर आप ये कपड़ा जो प्रिंट होता है उल्टा देखेंगे तो जनरली ग्रे यानी वाइट वाला देखने को मिल जाएगा, वो प्रिंट बना। अगर व्यूड किया गया है तो दोनों साइड वो कपड़ा एक ही कलर का है। आप अपने पहने कपड़े को थोड़ा उल्टा करके देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा वो प्रिंटेड है क्या नीटेड है। का, का शर्ट भी प्रिंटेड होता है, शर्ट नीटेड भी होता है, शर्ट वीव्ड भी होता है। एग्जैक्टली साड़ी में भी ये है, ये प्रिंटेड है। अगर उसको उल्टा करें तो उसमें अंदर वाइट कलर होता है, जो ये प्रिंटिंग का पुराना तरीका है। अब आजकल प्रिंटिंग मेथड, प्रिंटिंग की सारी मशीनरी भी अवेलेबल है। अगर यान कंपनी 10 करोड़ से ऊपर से होती है, प्रिंटिंग है, वीविंग है, एम्ब्रॉयडरी है, नीटिंग है, अलग अलग इंडस्ट्री है। कोई नीटिंग में मास्टर होता है, चार नीटिंग मशीन लेके बैठा होता है, कोई चार एम्ब्रॉयडरी मशीन लेके बैठा हुआ होता है। टेक्सटाइल मार्केट की बात करो, चलो लुधियाना पकड़ लो कि सूरत की भिवंडी वगैरह आप पकड़ लीजिए, तो उसमें क्या होता है, एक बंदा खाली वीव्ड मीन्स कपड़ा ही बनाता जाता है, फिर वहाँ से कपड़ा डाइंग में चला जाता है, वहाँ अलग एक प्रोसेस होती है। डाइंग वाला एक कपड़ा करने के बाद कोई और जगह जाते हैं, वहाँ एम्ब्रॉयडरी एम्ब्रॉयडरी वगैरह होता है, अलग अलग प्रोसेस होता है, अलग अलग जॉब वर्कर्स होते हैं, अलग अलग का अपना प्रॉफिट मेकिंग होता है, अलग अलग अपने पास स्टाइल होती है।
ये सब करने के बाद रेडीमेड गारमेंट्स वाले हैं, उसके डिज़ाइनर्स अलग होते हैं। रेडीमेड गारमेंट टेक्सटाइल इंडस्ट्री में बहुत बड़ा हिस्सा नहीं रखता जो हमारे दिमाग में लगता है, कम हिस्सा रखता है। वो कटिंग वाले अलग होते हैं, डिज़ाइनिंग वाले होते हैं। फिर शोरूम में जाते हैं, शोरूम में भी दो टाइप के तरीके होते हैं। एक होता है ब्रांडिंग, कंपनियाँ सिर्फ ब्रांडिंग करती रहती, उसका फोकस ब्रांडिंग पे होता है। जो बड़े-बड़े आप ब्रांड्स देख रहे हैं कपड़े में, ये ब्रांडिंग का काम करती है, manufacturing का काम नहीं करती, मगर अपना एक स्टैंडर्ड बनाती है और मैन्युफैक्चर को देती है कि ये टाइप का आपको manufacturing करना है। बहुत ही कम लोगों को ब्रांडिंग और manufacturing के बीच में डिफरेंस पता होता है। जनरली हम ब्रांड से अट्रैक्ट होते हैं, that is good, brand से अट्रैक्ट हुए, मगर उसका काम एडवर्टाइजिंग एंड स्टैंडर्ड मेकिंग होता है। जो मैन्युफैक्चर होते हैं हज़ार टाइप के शर्ट बनाते हैं, ये ब्रांड को भी सप्लाई करते हैं, वो ब्रांड को भी सप्लाई करते हैं। मैं काफ़ी एक, अ, कम काफ़ी इंडस्ट्रीज जानता हूँ, उसमें ही एरो के शर्ट बनते होते हैं, उसमें ही लुइस फिलिप के बनने होते हैं, उसमें ही, अ, ब्लैकबेरी वगैरह के शर्ट बनते होते हैं। Depends on order and specification. Exactly same है इलेक्ट्रॉनिक्स मार्केट में भी ऐसा होता है कि वहाँ पे भी या पैनासोनिक के सेल भी एक ही फैक्ट्री में बनते हैं। आप दूसरे देख लिए कि बाकी कंपनियों की सेल भी उसी कंपनी में बनते हैं, ऐसा और होता है। और यही इंडस्ट्री है। तो इंडस्ट्री लगाने से पहले आपको ये ध्यान के मुझे किस में जाना है, मुझे ब्रांडिंग करना है तो आप ब्रांडिंग ही कर पाएंगे, manufacturing नहीं कर पाएंगे, क्योंकि manufacturing कोई और ही करता है। अगर आप manufacturing करते हैं तो सिर्फ manufacturing कर पाएंगे, आप ट्रेडिंग करते हैं तो सिर्फ ट्रेडिंग कर पाएंगे, कि ट्रेडिंग का एस्पेक्ट्स अलग अलग होता है। ट्रेडिंग जो करता बंदा है, ट्रेडिंग कोई गलत काम नहीं होता, अच्छा ही काम होता है। ट्रेडर एक अलग टाइप की सर्विस देता है, वो मैन्युफैक्चरर से मटेरियल खरीदता है, खास करके कैश में, मीन्स पैसा दे के सीधा मटेरियल करता है। जो बेचता है उधारी में बेचता है, उसके पास 50 मैन्युफैक्चर का सामान रखा हुआ होता है, आप मांगो वो टाइप से वो आगे पीछे करके दे सकता है। ट्रेडर अपना फैसिलिटी बायर्स को देता है, उसी हिसाब से बायर्स उसमें माल खरीदता है। तो हर एक का अपना रोल्स स्पेसिफिकेशन फिक्स है, उस हिसाब से करता है इंडस्ट्री में काम, उसी हिसाब से अपना प्रॉफिट बनाता है। टेक्सटाइल मार्केट में एक्सपोर्ट के लिए बहुत तरीके हैं। आज रशिया यूक्रेन वॉर हो चुका है, डॉलर अपना अस्सी रुपीज़ के आसपास आ चुका है। जो Cotton बेस्ड इंडस्ट्री है वो हमारे इंपोर्ट पे इतनी ज़्यादा लेना देना नहीं कि हमारा वहाँ अच्छा खासा Cotton होता है, बहुत कम इंपोर्ट पे लेना देना है। ऐसी इंडस्ट्री को, टेक्सटाइल मार्केट को ह्यूज बेनिफिट होना है। डॉलर मजबूत होने से, चाइना में प्रोडक्शन कॉस्ट बढ़ने से और चाइना के अपने प्रॉब्लम होने के कारण से टेक्सटाइल का जो अपना बीस इक्कीस का इक्कीस बाईस का ग्रोथ बहुत ही शानदार रहा है। अगर हम आगे कर पाए तो अपनी टेक्सटाइल मार्केट का फ्यूचर भी अच्छा है। ठीक है, तो यहाँ मैंने लगभग टेक्सटाइल की सारी बातें बता दी हैं। ये पूरा हमने जो पंजाब का जो ये किया था उसमें बहुत ज़्यादा हमने टेक्सटाइल प्रोडक्ट्स पकड़ी हैं। उसकी अगर टेक्सटाइल प्रोडक्ट्स की मैं एक एक उसमें अगर बात करना चाहूँ तो फिर से उसको मैं दोहराता हूँ, एक एक पकड़ के मैं बता रहा हूँ। तो हमने पहले पुराने वाले जो वीडियो में हॉजरी के बारे में बताया था, जो लुधियाना उसका किंग है, उसका मार्केट कहाँ है, टी शर्ट के बारे में, shirt, woollen yarns, gloves, woollen jersey, beds और ब्लैंकेट, शॉल वगैरह के बारे में बताया था। अभी जो करंट मार्केट आने वाला है वो Man Made Fibre का आने वाला है। सेकंड Technical Textile का आना है, अदर देन रेडीमेड गारमेंट्स का आना है। आप अपना दिमाग किस में लगा रहे हैं? Manufacturing में लगा रहे हैं, ट्रेडिंग में लगा रहे हैं, ब्रांडिंग में लगा रहे हैं, एक्सपोर्ट में लगा रहे हैं। एक्सपोर्ट में कौन सा मार्केट टारगेट करें, यूरोपियन टारगेट करके, एशियन मार्केट आ गया, अफ्रीकन मार्केट बहुत बड़ा मार्केट है। मैं एक छोटा सिटी, अगर आप नेट पे भी जूम करके देखेंगे तो वो छोटा सिटी के बारे में बताना चाहूँगा, जो जेतपुर है, राजकोट के सौराष्ट्र में। आप जूम करके देखिएगा, वेस्टर्न साइड जेतपुर करके सिटी, वो Cotton प्रिंटेड माल बनाते हैं, Cotton प्रिंटेड। वहाँ पे मेरे ख्याल से 700-800 छोटी मोटी ज़्यादा फैक्ट्री होगी, डाइंग और प्रिंटिंग का काम ज़्यादा है वहाँ पे। वहाँ से सीधा अफ्रीका एक्सपोर्ट होता है, खास करके वेस्ट अफ्रीका में जितना भी टेक्सटाइल का सामान जाता है, टेक्सटाइल जेतपुर से जाता है। आपको अंदाज़ा भी नहीं होगा ऐसा कोई छोटा सिटी होगा, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर भी नहीं है, वो छोटा सिटी है, मगर इतनी अच्छी फैक्ट्रीज लगी है और एक्सपोर्ट सीधा अफ्रीका पकड़ा है। आपको अपने प्रॉफिट से मतलब होना चाहिए, अफ्रीका बेचो को ऑस्ट्रेलिया बेचो क्या फ़र्क पड़ता है। अच्छा मार्केट जानिए, अच्छी चीज़ें जाने। अगर पंजाब की बात करो तो यहाँ से कनाडा में बहुत ज़्यादा लोग हैं, बहुत ज़्यादा एन आर आई हैं, तो लोगों की चीज़ें जानते हैं। आ, माल बेचना यानी गारमेंट, टेक्सटाइल यानी गारमेंट नहीं होता। सीट के कवर जो आप कुर्सी में बैठ के उसके पीछे कवर है, आपके पर्दे हैं, सोफे हैं, सिक्योरिटी जैकेट्स है, बुलेट प्रूफ जैकेट्स हैं, ये सारे टेक्सटाइल में कवर होते हैं। इंडस्ट्रियल जो ये होता है, हरे कलर के कपड़े लगाए जाते हैं बिल्डिंग मटेरियल्स में, वो भी टेक्सटाइल के अंदर आता है। तो डिपेंड्स आप किस में आगे बढ़ना चाहेंगे। तो मैं यहाँ अपना टेक्सटाइल का लेक्चर पूरा करता हूँ। Thank you very much.